Hi what's up, this is Ayush from Ayush Garg Classes. आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ इंद्रप्रस्थ यूनिवर्सिटी में btech में एडमिशन लेने के लिए पूरा प्रोसीजर क्या रहता है, कैसे कैसे हमारी पूरी काउंसलिंग होती है। तो सबसे पहले तो आपको मैंने पहले भी बताया था कि रजिस्ट्रेशन करना होगा इंद्रप्रस्थ यूनिवर्सिटी के लिए, जो कि हमारे रजिस्ट्रेशन अब ओपन होने वाले हैं। जब हमारे जेईई मेन अटैम्प्ट टू का रिजल्ट आ जाएगा, ठीक है, तब आप उसमें रजिस्टर कर सकते हैं। उसके बाद में आपको दो रजिस्टर करने हैं, रजिस्ट्रेशन करने हैं। एक तो आपको ipu का करना है, उसके बाद एक ipu की काउंसलिंग का अलग से रजिस्ट्रेशन होता है। ipu का रजिस्ट्रेशन के अंदर ट्वेल्व हंड्रेड चार्जेस होते हैं और जो ipu की काउंसलिंग का जो रजिस्ट्रेशन होता है उसमें थाउजेंड रुपीज़ चार्जेस होते हैं। यानी कि आपके टोटल रजिस्ट्रेशन रजिस्ट्रेशन में ट्वेंटी टू हंड्रेड रुपीज़ लग रहे होंगे। देन आफ्टर दैट क्या होता है, आपके रजिस्ट्रेशन कंप्लीट होने के बाद राउंड वन होता है काउंसलिंग का। राउंड वन का मतलब है आपको अपनी चॉइस फिलिंग करनी है, आपको पहले क्या चाहिए, फिर क्या चाहिए, फिर क्या चाहिए, आपके सामने सारे ऑप्शन होंगे। देन राउंड वन की चॉइस फिलिंग बंद होने के बाद फिर राउंड वन का रिजल्ट आता है कि आपको ऊपर से लेकर नीचे तक जो सबसे ऊपर वाली चीज़ जिसमें आप एलिजिबल हो पाते हैं, जो आपको मिल पाती है, वो आपके सामने शो होने लगती है। अगर आपको कुछ भी नहीं मिला होता अपनी चॉइसेस से तो आपके सामने कुछ भी शो नहीं होता, वो शो होने लगती है। अगर मान लेते हैं दो हमारे पास ऑप्शन है, एक कि आपको एक सीट मिल गई और एक ऑप्शन है कि आपको कोई भी सीट नहीं मिली। अगर आपको कोई भी सीट मिली है, कोई भी कॉलेज में मतलब आपको कुछ अलॉट हो गया है जो आपने चॉइस फिलिंग भरी थी उसके अंदर से, तो आपको फोर्टी थाउजेंड रुपीज़ पे करने होंगे। फोर्टी थाउजेंड रुपीज़ आपको पे करने होंगे वहीं पे। ये फोर्टी थाउजेंड रुपीज़ मान लेते हैं, कई बच्चों के माइंड में डाउट होता है कि मैं तो अपना एडमिशन शायद विड्रॉ भी कर सकता हूँ कि मुझे इसमें लेना ना हो, तो फोर्टी थाउजेंड रुपीज़ रिफंडेबल होते हैं। इनमें से कुछ अमाउंट कटता है one thousand, two thousand, five thousand के अराउंड, मतलब जितनी लेट आप करते हो उस हिसाब से वन टू टू थाउजेंड मैक्स कटता है और आपके पैसे रिफंड हो जाते हैं। रिफंड होने में बहुत टाइम लगता है यार, ठीक है, करीबन दो से तीन महीने लग जाते हैं, तो इस बात को अपने माइंड में रखें, ठीक है। राउंड वन में अगर आपको कोई सीट मिल जाती है तो आपको फोर्टी थाउजेंड पे करने हैं। अगर आप यही सीट लेना चाहते थे तो आपको फ्रीज पे क्लिक करना होगा। वहां पे दो ऑप्शन आते हैं, एक आता है फ्रीज का और एक आता है फ्लोट का। अगर आपको ये सीट नहीं चाहिए, आपको और ज़्यादा अच्छी सीट चाहिए, आप दोबारा से चॉइस फिलिंग करना चाहते हैं, तो आपको फ्लोट पे क्लिक करना होगा। फ्लोट का मतलब आप अगले राउंड में चले गए। ये तो उनके लिए है जिनको सीट मिल गई थी। अब कुछ ऐसे बच्चे होते हैं जिनको कोई भी सीट मिली नहीं होती, तो वो सेकेंड राउंड में ऑटोमेटिकली चले गए, उनके पास ना फ्लोट आएगा ना फ्रीज, वो सेकेंड राउंड में ऑटोमेटिकली चले गए हैं। देन उसके बाद क्या होगा, जिन्होंने अपना फ्रीज कर दिया था फर्स्ट राउंड के अंदर ही, जिनको जो सीट मिली थी, अब जब भी नोटिस आएगा कि उनको कॉलेज में रिपोर्ट करना, तब उनको उस टाइम पे कॉलेज में रिपोर्ट करना होगा, अपने सारे डॉक्यूमेंट सबमिट कराने होंगे, आपका एडमिशन हो जाएगा। लेकिन जिन्होंने फ्लोट करा था या फिर जिनको कुछ नहीं मिला था सेकंड राउंड में गए, अब सेकंड राउंड में वो दोबारा से चॉइस फिलिंग एडिट कर सकते हैं, दोबारा से चेंज कर सकते हैं कि किसी चीज़ को ऊपर किसी चीज़ को नीचे, इस टाइप से वो कर सकते हैं। देन सेम ऐसे ही सेकंड राउंड का रिजल्ट आएगा, फ्लोट फ्रीज फोर्टी थाउजेंड सेम वही चलेगा। अगर आपको सीट मिली है तो फोर्टी थाउजेंड पे करो और आगे फ्लोट करके थर्ड राउंड में जाओ, ठीक है। अगर आपको सीट नहीं मिली तो आप ऑटोमेटिकली थर्ड राउंड में चले गए। अगर आप सीट को रखना चाहते हैं तो फ्रीज कर दो, नहीं तो फ्लोट करो। फोर्टी थाउजेंड पे करने पड़ेंगे अगर आपके सामने कोई सीट है तो।
देन आप थर्ड राउंड में आ गए। ये सबसे हमारा इंपॉर्टेंट राउंड होता है। मैं आपको बताता हूँ क्यों। आपने वही चीज़ करी, चॉइस फिलिंग करी, लेकिन लेकिन इस बार अगर आप थर्ड राउंड में चॉइस फिलिंग कर रहे हैं तो ऐसे करनी है, क्योंकि थर्ड राउंड के बाद एक राउंड होता है स्लाइडिंग राउंड। स्लाइडिंग राउंड होता है। वो स्लाइडिंग राउंड के अंदर आप दोबारा से चॉइस फिलिंग नहीं कर सकते, आपकी थर्ड राउंड की चॉइस फिलिंग ही कंसिडर होती है उसके अंदर। और गेम चेंजर राउंड वही है स्लाइडिंग राउंड, क्योंकि चॉइस फिलिंग आप बदल नहीं सकते, ठीक है। और आपको जो सीट मिलेगी वो आपको फिर लेनी पड़ेगी। ध्यान से सुनिएगा। अब आपने थर्ड राउंड की चॉइस फिलिंग करी, थर्ड राउंड की चॉइस फिलिंग करने के बाद दोबारा से थर्ड राउंड का रिजल्ट आएगा। अगर आपको थर्ड राउंड के अंदर कुछ भी नहीं मिला होता, कोई भी सीट अलॉट नहीं हुई है, तो आपको अब स्पॉट राउंड में ट्राई करना होगा, ठीक है। लेकिन अगर आपको कोई भी सीट मिल गई है, कोई भी कॉलेज की कोई भी सीट मिल गई है जो आपने चॉइस फिलिंग भरी थी उसमें से, तो आपके पास अब फिर से दो ऑप्शन है। याद रखना यार, अगर सीट नहीं मिली है तो आपके जो मेन काउंसलिंग है वो आपके लिए खत्म हो गई है। अब आपको सीधा स्पॉट राउंड में रिपोर्ट करना होगा। जब स्पॉट राउंड होगा तब आपको दोबारा से आप चॉइस फिलिंग वगैरह कर सकते हैं, जितनी भी सीट्स खाली होंगी उसके बेसिस पे। अभी मैं बात कर रहा हूँ थर्ड राउंड के अंदर अगर आपको कोई सीट मिल गई है तो आपके पास अब दो चांस है। दो चांस कह रहा हूँ मैं, दो ऑप्शन है, ठीक है। एक या तो आप फ्रीज करें वो सीट ले लें, और एक आप फ्लोट कर दें और स्लाइडिंग राउंड में चले जाएं। स्लाइडिंग राउंड उन्हीं बच्चों के लिए जिनके पास कोई सीट है। अब स्लाइडिंग राउंड में कुछ अपग्रेड होना होगा तो वो होगा। अगर आपको सीट मिली है तो ऑब्वियसली बात है थर्ड राउंड में आपको फोर्टी थाउजेंड पे करने हैं, ठीक है, आप पहले से पे कर चुके हैं। अब फोर्थ, अब स्लाइडिंग राउंड का जो भी रिजल्ट आएगा वो आपको एक्सेप्ट करना होगा, ठीक है। तो सोच समझ के जाना यार। अब मान लेते हैं आपके पास कोई सीट मिल गई, स्लाइडिंग राउंड का भी रिजल्ट आ गया, आपको कोई सीट मिल गई, आपने कॉलेज में एडमिशन ले लिया बढ़िया तरीके से, एक दो हफ्ता आप कॉलेज जा रहे हैं। फिर आता है स्पॉट राउंड का नोटिस कि जो जो बच्चे स्पॉट राउंड में आना चाहते हैं वो आ सकते हैं, ये ये पूरी लिस्ट आती है, इस इस कॉलेज में ये ये ब्रांच खाली है, ठीक है। तो स्पॉट राउंड की आप रजिस्ट्रेशन करने के बाद हर बच्चा स्पॉट राउंड में जा सकता है। जिसने आज तक ipu की काउंसलिंग नहीं भरी थी वो भी स्पॉट राउंड में जा सकता है, और जो पूरे का पूरा काउंसलिंग प्रोसेस करके आया है, जो कॉलेज में एडमिशन ले चुका है किसी ipu के, वो भी स्पॉट राउंड में जा सकता है। स्पॉट राउंड के अपने कुछ चार्जेस होते हैं 500 के अराउंड या 200 के अराउंड, वो फ्लक्चुएट होते रहते हैं, कभी यार 200 था फिर 500 हुआ, इस टाइप से चलता रहता है, ठीक है ना। मतलब इसी के आसपास रहेंगे, मैंने आपको बता दिया है। फिर स्पॉट राउंड में आप चॉइस फिलिंग करते हैं। स्पॉट राउंड दो भी हो सकते हैं और एक भी हो सकता है, क्योंकि अब तक तो दो ही हुए हैं, लेकिन ipu पहले से नहीं बताती, क्योंकि हो सकता है अगर स्पॉट राउंड वन में ही सारी सीटें भर गई तो स्पॉट राउंड टू नहीं होता, ठीक है। स्पॉट राउंड टू तभी होता है जब स्पॉट राउंड वन में सीटें नहीं भरी थी। सब कुछ ये पूरा का पूरा प्रोसेस है ना ऑनलाइन चलता है, ठीक है। देन सबसे लास्ट जो चीज़ होती है हमारी, वो होती है हमारी स्पॉट राउंड, वो भी होता है हमारा ऑफलाइन मोड में, ठीक है। यानी आपको direct G G S I P जो द्वारका U S I C T वाला जो कैंपस है वहाँ पे आपको रिपोर्ट करना होता है, जो भी सीट खाली होती है उस हिसाब से वो आपको सीट्स दे देते हैं। स्पॉट राउंड जो ऑफलाइन होता है बहुत ज़्यादा लेट होता है, तो एक बहुत ज़्यादा, बहुत ही ज़्यादा रिस्की है। अगर आपका अभी तक एडमिशन नहीं हुआ, यानी कि आपका उस टाइम तक एडमिशन नहीं होगा, ठीक है। मान लेते हैं अगर आपको उस टाइम तक एडमिशन नहीं हो पाया और यू हमारा जो ipu है उसका स्पॉट राउंड ऑफलाइन आ गया, तभी आप जाना। अगर आपके पास कोई पहले से सीट है तो मत जाना, क्योंकि यार पता क्या होता है स्पॉट राउंड के अंदर भी ना अगर आपको सीट अपग्रेड हो जाती है तो फाइव थाउजेंड और पे करने होते हैं। अगर आप पहले से आपके पास कोई सीट थी तो स्लाइडिंग स्लाइडिंग राउंड, अगर आपके पास कुछ नहीं थी तभी आपको फोर्टी थाउजेंड पे करने होते हैं। मेरी बात आपको में भी क्लियर हो गई है। बहुत ज़्यादा पंगा होता है, तो कोशिश करना यार सब चीज़ें सोच समझ के करो, कुछ भी गलती ना करो। मैं कैटेगरीज का थोड़ा बता देता हूँ। जो हमारे स्लाइडिंग राउंड तक होता है वो सारी हमारी कैटेगरीज एंड ऑल चलती हैं, एस सी है, एस टी है, आउटसाइड दिल्ली, फ्रॉम दिल्ली, सब कुछ चलता है। लेकिन स्पॉट राउंड में आते ही हमारा सब कुछ खत्म हो जाता है, सारे के सारे ऑल इंडिया कोटा लगता है। तो स्पॉट राउंड में किन का फ़ायदा है? उनका फ़ायदा है जो आउटसाइड दिल्ली है, जबकि जो मेन काउंसलिंग है उसमें फ़ायदा है हमारा जो हमारे round one, round two, round three वगैरह सब चला है, ठीक है। इसके अंदर फ़ायदा हमारा जो इनसाइड दिल्ली है। एक और चीज़ मैं आपको छोटी सी बताना चाहूँगा, स्लाइडिंग राउंड के अंदर मैंने आपको बोला कि दिल्ली का कोटा लगता है, यानी कि दिल्ली के अंदर जैसे 85% रिजर्वेशन है कि दिल्ली का, दिल्ली के बच्चों को 85% सीट दी जाएगी और 15% आउटसाइड दिल्ली को दी जाएगी। तो ये ipu ना पिछले साल इसने बहुत ज़्यादा पंगा किया था। ये बोलते तो हैं कि जनरल की दिल्ली के लिए है, आउटसाइड दिल्ली के लिए है, कोटा वगैरह नहीं लगता स्लाइडिंग में भी, लेकिन उन्होंने लगा दिया था। तो सोच समझ के करना यार चीज़, ठीक है ना। आउटसाइड दिल्ली, फ्रॉम दिल्ली कभी हटा देते, थर्ड राउंड तक आप बिल्कुल सेफ हो, ठीक है। स्लाइडिंग में थोड़ा सा कंफ्यूजन क्रिएट करते हैं, स्पॉट में तो आपको बता दिया कि आउटसाइड दिल्ली, फ्रॉम दिल्ली कोई फर्क नहीं पड़ता, ठीक है ना। फिर एक तरीके से सारे ऑल इंडिया कोटा की तरह काम करते हैं। होप सो मैं आपको पूरी की पूरी ipu की काउंसलिंग समझा पाया हूँ। रजिस्टर में अगर आपने नोट करा तो बहुत अच्छी बात है, अगर कर लेना सारी चीज़ें रजिस्टर में नोट, अगर आपने नहीं करा था तो मैं इस वीडियो कार्ड की शुरुआत में डाल दूँगा, ठीक है। कोई भी डाउट है आप मुझे मेल कर सकते हैं, ठीक है। आप मुझे Instagram पे डीएम कर सकते हैं। वैसे मैं यूट्यूब पे पूरी पूरी इन्फॉर्मेशन डाल रहा हूँ डाल रहा हूँ, लेकिन तब भी कोई डाउट रह जाए तो आप मुझे इंस्टा पे आएँ, फ्रीली पूछें, कोई दिक्कत नहीं यार। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, थैंक यू.